नमस्कार लित्रू इस मकर संक्रान्ति में भगवान सूरी की पहली किरण जैसे ही आपके माथे पर पड़ेगी आपका कोई बड़ा संकल्प पूरा होगा ऐसा मुझे विश्वास है और वैसे भी 2021 को हमने संकल्प वर्स की रूप में मनाने का निर्णे लिया है और इस वर्स में हम प्रतेक वर्स की तरह अनेक लोगों के संकल्पों को पूरा कराने का प्रयास करेंगी मित्रों हर मनुसे का एक संकल्प होता है चाहे वो धन के बारे में हो चाहे स्वास्थे के बारे में हो चाहे सम्मंधों के बारे में हो चाहे लोग प्रता के बारे में हो प्रग्रति के बारे में हो या प्रसनता के बारे में हो और वो संकल्पूरे भी होते हैं लेकिन संकल्पों के रुकने का तूटने का जो सबसे बड़ा कारण है वो है निरंतर प्रयास की कमी यानि प्रयासों में निरंतरता की कमी संकल्प तो आप ले लेते हैं कि सुभई पांस बजे जगोंगा और पचास किलोमेटर टहिलूगा लेकिन सुभई जगे ही नहीं पाते तो फिर ऐसा संकल्प क्यों लेते हैं सुभई साथ बजे जगोंगा और तीन किलोमेटर टहिलूगा ये संकल्प लेना चाहिए लेकिन अफसर हमें कहा जाता है कि बड़ा से बड़ा सोचो और बड़े से बड़े संकल्प लो बिना हमारी शम्ताओं का आंक लन किये और बिना हमारी विल पावर को समझे तो हाथ की रेखाओं में चाहे हो श्रीर से रेखा हो चाहें उठे का प्रथम परव यानि विल पावर हो ये बताते हैं कि आपके संकल्प सकती क्या है और आपका संकल्प किस हद तक पूरा हो सकता है और कैसे पूरा हो सकता है तो इस साल आपको बड़े सिस्टमेटिक तरीके से बहुत ही चणबध तरीके से हम आपके संकल्पों को पूरा कराने का संकल्प लेते हैं और अगर आप विश्वास रखते हैं आपके द्रसद्धा है धैरे है और पुरुसार्थ है तो आप हमसे जुड़िए वीडियो में दिये गए लिंक को देखिए फाम को भरिए और हम आपको बताएंगे कि कैसे आपको अपने संकल्प को 2021 में पूरा करना है और उसमें मैं सभी कावान करता हूँ कि सभी लोग आएं और अपने संकल्पों को सिद्ध करें